Hello YouTube family, good morning जी, कैसे हैं आप सब? मैं उम्मीद करती हूँ आप लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। यहाँ पे मैं पी रही हूँ मॉर्निंग ड्रिंक और सिर्फ मैं गर्म पानी पी रही हूँ। हल्का सा तेज़ गर्म है, चाय के जितना, मतलब चाय से थोड़ा सा कम, जिससे कि ईज़िली पी सके <laughs> उतना गर्म है। और यहाँ पे चश्मा लगाई हुई हूँ हस्बैंड जी का <laughs> और ऊपर के साइड में मैं देख रही क्योंकि उनका चश्मा पावर वाला है। और मुझे भी चश्मा बनवाना है क्योंकि मुझे मोबाइल में बहुत देखना होता है, मीन्स जब वीडियो वगैरह हमें डालना होता है तो एडिटिंग और ये सब में बहुत ही ज़्यादा हम लोग को टाइम लगता है। स्क्रीन में देखना इतना ज़्यादा अच्छा नहीं है आँखों के लिए, तो सेफ्टी वाला मुझे चश्मा बनवाना है, नहीं तो ये वीडियो के चक्कर में जितना वर्क करना पड़ रहा है ना <laughs> मोबाइल में, हम लोग की आँखें ख़राब हो जाएंगी <laughs> हम यूट्यूबर्स की। तो इसलिए थोड़ा सा केयर करना ज़रूरी है। तो मैं जल्द ही चश्मे लूँगी। तो कुछ काम वाम कर लिया, आप लोगों ने देखा ही, किचन में मेरा आधा खाना भी बन रहा है। ऐसे ही होता है मेरा, कपड़े भी मैं देखिए आप लोग मशीन में मैं लगाई हूँ, कपड़े भी मेरे धुलते हैं और उधर किचन में भी मेरा खाना चढ़ा होता है और मैं इधर अपना एक्सरसाइज का टाइम निकालती हूँ, क्योंकि बिल्कुल भी टाइम नहीं होता है। स्पेशली कि घंटा भर मैं फ्री हूँ या फिर मेरे पास एक घंटा का टाइम है तो मैं एक्सरसाइज कर सकूँ, बिल्कुल भी टाइम नहीं होता है। तो उस एक घंटे में मैं काम भी अपने करती हूँ और अपना मैं एक्सरसाइज भी कर लेती हूँ। सब्ज़ी वगैरह मैं रखी रहती हूँ ना किचन में, मतलब गैस पर, तो यहाँ पे एक्सरसाइज करती हूँ, बीच में फिर जाती हूँ उसको चला करके आती हूँ, फिर एक्सरसाइज करती हूँ। तो उसी में मेरा थोड़ा सा मतलब दस पंद्रह सेकंड का, बीस सेकंड का रेस्ट भी हो जाता है और उधर मेरा काम भी हो जाता है और मैं अपने लिए भी टाइम निकाल लेती हूँ। तो बस इसी तरह से आप लोग भी अपना टाइम मैनेजमेंट बनाइए, तभी होगा, तभी टाइम निकलेगा, नहीं तो नहीं टाइम होता है हम लोगों को। और ख़ास करके ख़ास करके मॉर्निंग में, और एक्सरसाइज मॉर्निंग में ही ज़्यादा फ़ायदा करता है और अच्छा भी लगता है। मुझे तो मॉर्निंग में ही करना अच्छा लगता है। कभी कभार होता है कि नहीं बिल्कुल भी टाइम मिला तो मैं शाम को करती हूँ, अदरवाइज़ मैं मॉर्निंग में ही एक्सरसाइज करना मुझे अच्छा लगता है। और हाँ, कई लोग का कहना है कि आ, मेरे घुटनों में दर्द होता है, मैं उछल कूद वाला एक्सरसाइज नहीं कर सकती। तो जी मैंने बहुत तरह के एक्सरसाइजेस किए हैं, अपने वीडियो में दिखाए हैं, बहुत सारे वीडियो इस पर आ चुके हैं। लेट कर, सो कर, मतलब बेड पर सो कर और बैठ कर बहुत सारे एक्सरसाइजेस आप कर सकती हैं। जो लोग भी बहुत ज़्यादा हैवी शरीर है या फिर उनको कुछ प्रॉब्लम है, उछल कूद नहीं कर सकती, तो आप बैठ कर के करिए, बेड पर बैठ जाइए या फिर मैं नीचे मैट बिछा लीजिए, वहाँ पर बैठ कर के करिए, जहाँ आपको आसान लगे। थोड़ा सा अगर आप एक्सरसाइज करेंगी तो आपके लिए ही फ़ायदेमंद है। वेट लॉस तो होगा ही, उसके हज़ारों फ़ायदे हैं। आपके सारे बॉडी पार्ट अच्छे से वर्क करेंगे और आपके अंदर बहुत ही फुर्ती, बहुत ही स्टेमिना आएगा। आप एक महीने एक्सरसाइज करके तो देखें कितने उसके फ़ायदे हैं, आप करके तो देखें, ठीक है। तो <laughs> यहाँ पे देखिए मेरा बाबू भी इसमें बहुत परेशान करता है। <laughs> गोद में आ जाएगा, कभी मम्मा को प्यार करने लगेगा। <laughs> तो खैर कोई नहीं, बच्चे हैं अपना करते ही हैं। तो जी देखिए अभी मैं आज जो एक्सरसाइज कर रही हूँ वो मैं उछल कूद वाला नहीं की हूँ। कई लोग का कहना है कि पीरियड्स में एक्सरसाइज कर सकते हैं क्या, तो देखिए मेरा वही टाइम चल रहा है, तो इसलिए मैं उछल कूद वाला नहीं की हूँ और मैं कर लूँगी, कर सकती हूँ, क्योंकि मुझे इतना पेन नहीं होता है कि मैं दर्द बर्दाश्त ना कर सकूँ और मैं उछल कूद एक्सरसाइज ना कर सकूँ। मुझे इतना ज़्यादा पेन नहीं होता है, बट मुझे अजीब लगता है, मतलब उछल कूद करना उस अवस्था में मतलब अजीब हो लगता है मुझे, अच्छा नहीं लगता, तो इसलिए मैं बैठ करके एक्सरसाइज कर रही हूँ। अभी भी मैं यहाँ पर बीच में उठ के आई <laughs> क्योंकि मैं कपड़े डाली हुई थी आ, मशीन में, देखा ही आप लोगों ने, तो बस उसे बंद करना था, वो करना था, उसका पानी ड्रेन करना था। तो देखिए जब पीरियड्स आते हैं तो सबकी बॉडी का अलग-अलग हर चीज़ होता है, किसी को बहुत पेन होता है, किसी को नॉर्मली, किसी को कुछ नहीं पता चलता है। तो आप अपने बॉडी के अकॉर्डिंग एक्सरसाइज करेंगे, कौन सा आप एक्सरसाइज कर पाते हैं। देखिए मैं बैठ कर लेट कर एक्सरसाइज करने में मुझे कोई दिक्कत नहीं हो रही थी, तो मैंने वही एक्सरसाइज किया है और मैंने आज एक्सरसाइज तीस मिनट किया है, तो आधे घंटे मैंने एक्सरसाइज सिर्फ किया है। तो आप लोग भी ऐसे ही कर सकते हैं, है ना। और जिनका मन बिल्कुल भी नहीं है एक्सरसाइज करने का, तो बहुत लोग टेंशन में आ जाते हैं कि दीदी एक्सरसाइज नहीं करेंगे तो कहीं वेट तो नहीं बढ़ जाएगा। तो डियर दो तीन दिन में वेट नहीं बढ़ता, ठीक है। और आप दो तीन दिन चार दिन एक्सरसाइज नहीं भी करेंगे, पीरियड टाइम कितना दिन होता है, तीन दिन चार दिन, मुश्किल से पाँच दिन, तो आप चार पाँच दिन नहीं करेंगे तो भी कोई दिक्कत नहीं। कई लोग का कहना है कि पीरियड में एप्पल साइडर विनेगर पी सकते हैं क्या, तो देखिए मैंने तो पिया है, मैं अपना अनुभव बताऊं, मुझे कोई दिक्कत परेशानी नहीं हुई है, बट मैं मना करूंगी क्योंकि वो खट्टी चीज़ होती है, तो कहीं कोई नुकसान ना करे, तो इसलिए मैं मना करूंगी, मत पिए। हाँ एक चीज़ मैं बोलूँगी पीने को, गर्म पानी। अगर आप गर्म पानी पीते हैं ना तो आपका देखिए वेट लॉस तो होगा ही, बेली फैट भी उससे कम होता है गर्म पानी पीने से। और पीरियड टाइम में अगर आप गर्म पानी पीते हैं ना तो आपका जो दर्द होता है पेट में, नीचे एरिए में दर्द होता है ना पेट के पीरियड टाइम में, और वो जांघों में होते हैं, कमर में होते हैं दर्द, तो अगर आप गर्म पानी पीते हैं ना तो बहुत आराम मिलता है आपको। और एक्सरसाइज करते हैं तो उसमें भी आपको आराम मिलता है। मैं जब एक्सरसाइज करने बैठी हूँ ना तो मेरा पेन हो रहा था नीचे, हल्का हल्का सा मीठा मीठा सा मुझे पेन होता है, बहुत ज़्यादा नहीं होता है। तो जब मैं एक्सरसाइज करके उठी हूँ ना, मेरा पेन ख़त्म हो चुका था, पता है।
तो बहुत फ़ायदेमंद होता है एक्सरसाइज। बहुत सारे लोग बोलते हैं कि एक्सरसाइज नहीं करना चाहिए पीरियड में, करना चाहिए, जो करने वाला होता है वही करना चाहिए, ठीक है। तो आप अपने बॉडी के अकॉर्डिंग एक्सरसाइज कर सकते हैं, ठीक है। और पीरियड टाइम में अगर दो तीन दिन एप्पल साइडर विनेगर नहीं पियेंगे तो कोई बात नहीं, कुछ दिक्कत नहीं होने वाला है, ठीक है। आप गर्म पानी उस टाइम में पिएँ। यहाँ पे देखिए मेरे रोज़ फ्लावर रोज़ फ्लावर आए हुए हैं ना, यहाँ पे देखिए येलो वाले, येलो कलर के। <laughs> तो कपड़े डालने आई थी, उसके बाद से मैं गमलों में पानी डाल दूँगी। और ये जनाब मेरे पीछे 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 लगे ही रहते हैं। <laughs> जहाँ भी जाऊँ यहाँ पर बैठे हुए हैं और अभी मोबाइल गिरा देंगे, अभी देखना आप। <laughs> इनका यही रहता है। ये देखिए गिराया मोबाइल इन्होंने। <laughs> उसके बाद से आके मैंने नहा धो लिया है और थोड़ा सा मैं सज धज रही हूँ <laughs> क्योंकि मुझे पसंद है। मैं इतना अगर आ, कर लेती हूँ मेकअप, सिंदूर, बिंदी, लिपस्टिक, आज मैं काजल लगा रही हूँ, रोज़ काजल नहीं लगाती। रोज़ आप लोग भी काजल ना लगाएं, इसका जो कालिख होता है ना अंदर जाता है, आँखों के लिए ख़राब करता है, नुकसानदेह होता है। तो कभी-कभी लगाएं। मैं पहले रोज़ लगाती थी बट मेरे हस्बैंड ने मना किया ना लगाया करो, आँखों के लिए नुकसानदेह है। तो यहाँ पे थोड़ा सा लटपट निकाल लो, अच्छा लगता है, लुक अच्छा लगता है। खाना ले लिया है, टाइम हो गया था मेरा खाने का। खाने का टाइम तो मेरा नौ बजे ही हो गया था क्योंकि मैंने पाँच बजे किया था डिनर, तो मेरा नौ बजे ही हो गया था। तो खैर मुझे टाइम ही नहीं मिलता है कि नौ बजे मैं अपना फास्ट तोड़ सकूं, तो इसी चक्कर में हो जाता है मेरा अठारह घंटे। <laughs> तो मैं साढ़े दस बजे कभी या फिर ग्यारह बज जाता है खाने में, तो ऐसे ही अठारह घंटे पूरे हो जाते हैं। स्पेशली मैं अठारह घंटे का नहीं करती हूँ इंटरमिटेंट फास्टिंग, सिर्फ सोलह घंटे का ही करती हूँ। और मेरे कुछ सिस्टर लोग का कमेंट था, और उनका कहना है कि डायबिटिक और थायराइड पर वीडियो बनाइए स्पेशली, कि उसमें क्या कुछ खाना पीना है मॉर्निंग से नाइट तक और वज़न कम कैसे करें, क्योंकि जब थायराइड होता है और डायबिटीज़ होता है तो फिर वेट लॉस करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। तो जी कोई मुश्किल नहीं है, आप वीडियो का इंतज़ार करिएगा। कल मैं पूरा कोशिश करूँगी कि वीडियो आए, पूरा क्या मैं डन करती हूँ, वीडियो आएगी, ठीक है। थायराइड और डायबिटीज़ पर किसको किसको चाहिए वीडियो कमेंट भी करिएगा, ठीक है। मैं बताऊंगी अच्छे से हर चीज़ को और बहुत ही इजी तरीके से, बहुत ही आसानी से आपका वज़न कम होगा। कुछ भी बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रा कुछ करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, फिर भी बहुत अच्छे से आपका वज़न कम होगा। और मेरा ग्रीन टी ख़त्म हो गया है तो मैं ग्रीन टी नहीं पी हूँ, ऑर्डर कर दिया है, देखिए कब तक आता है।
हेलो तो शाम के बज रहे हैं साढ़े चार। मैंने फ्रूट्स ले लिया है तो मैं इसको खा लूँगी और उसके बाद से देखते हैं क्या खाते हैं। और दूध और मूसली मेरा खाने का मन कर रहा है तो मैं वो खा लूँगी, ये और दूध और मूसली, तो ये हो जाएगा मेरा डिनर। <clears throat> और अभी साढ़े चार हो रहा है, पाँच बजे तक, पाँच या साढ़े पाँच तक देखिए हो जाएगा मेरा।
जैसे काम
और आ, कोई पूछ रहा था कि पाँच बजे अगर आप खा लेते हो, डिनर कर लेते हो तो आपको भूख नहीं लगती है रात में। तो देखिए जैसे ही आप अपनी बॉडी को आदत डलाएंगे ना वैसे ही डलेगी। स्टार्टिंग में जब मैंने इंटरमीडिएट शुरू किया
हाँ।
तो रात में नौ दस तक मुझे भूख लग रही थी, मतलब ऐसा होता था कि मैं कुछ खा लूँ कुछ खा लूँ, मुझे भूख लग रहा है, ऐसा होता था। तो जब ऐसा हो रहा था ना तो मैंने उस टाइम पर ग्रीन टी बनाकर पिया, गर्म पानी पिया और पानी पिया। जब ऐसा मुझे मतलब लगता था भूख मतलब फील हो रहा है तो मैं पानी पी हूँ और ग्रीन टी ग्रीन टी बना के पिया मैंने। तो ऐसे करते करते ना फिर मुझे जब पाँच छः दिन हो गया ना तो फिर मुझे जो वो लग रहा था एक कि मुझे भूख लग रहा है ऐसा, <laughs> तो वो चीज़ बंद हो गया। तो देखो जैसे आप अपने आप को ढालोगे वैसे आपकी बॉडी ढल जाती है। अगर आप एक रोटी पर डिपेंड हो जाते हो कि मुझे चौबीस घंटे में एक रोटी खानी है तो आपका पेट बंध जाएगा, एक रोटी की ही भूख, एक रोटी की ही वो डिमांड करेगा। चार रोटी खाओगे तो आपको एक रोटी समझ में ही नहीं आएगी, आप चार रोटी ही खाओगे। पता है <laughs> पहले मैं दो रोटी खाती थी, पहले मतलब दो रोटी मेरा खुराक था, सुबह में दो रोटी और रात में दो रोटी, मतलब चौबीस घंटे का मेरा चार रोटी था। अब भी चौबीस घंटे में मेरा एक रोटी बंध गया है। और ये खैर इंटरमिटेंट फास्टिंग जो मैं कर रही हूँ उसमें जब से मैंने शाम को खाना छोड़ा है तो मैं शाम का रोटी मैंने बंद कर दिया, तो मैं चौबीस घंटे में अभी एक रोटी खाती हूँ। और शाम को फ्रूट्स हो गया या फिर चीला वगैरह कभी जो भी मैं डिनर में लेती हूँ, स्प्राउट वगैरह, वो जितना भी मैं खाती हूँ उसको खा करके फिर मुझे भूख नहीं लगती है। फिर रात में मैं ग्रीन टी पी लेती हूँ। पता है, तो आप जैसे अपनी बॉडी को ढालोगे वैसे ढल जाएगी। <laughs> और हमारी बॉडी चार रोटी, छः रोटी, आठ रोटी खाने के लिए नहीं बनी है। वो तो इंसान इतना खा खा के अपनी बॉडी को उतना हैबिट लगा लिया होता है कि वो बॉडी जो है उतना ही खाना मांगती है फिर। <laughs> ठीक है, हर मतलब एक स्वस्थ इंसान को पंद्रह सौ से दो हज़ार के बीच में कैलोरी दिन भर का चौबीस घंटे का लेना चाहिए, और उससे ज़्यादा इंसान खाना खाता है।
तो फ्रूट्स खा लेंगे और ये मेरा डिनर है, फ्रूट्स हो गया और ये देखिए एक मैंने ब्राउन ब्रेड लिया है और ये दूध मुसली लिया है, मैं इसको डिनर में ले लूँगी। ब्राउन ब्रेड आप खा सकते हैं, ब्राउन ब्रेड और पीनट बटर ले सकते हैं। ठीक है, तो इसको खा लेते हैं और मेन पॉइंट पर बात कर लेते हैं। बहुत सारे लोगों का कहना है, जो लोगों ने बत्तीस बार से वज़न कम कर लिया है वो सिस्टर लोगों का कहना है कि दी मैंने तो वज़न कम कर लिया है, अब इस वज़न को कैसे मेंटेन रखेंगे वो बताओ आप। <laughs> तो सिंपल है बिल्कुल, कुछ भी नहीं करना है आपको, सिर्फ बत्तीस बार चबा करके खाना खाना है और आप सब कुछ खा सकते हैं। ठीक है, और जैसे कभी जंक फूड वगैरह भी खाना होगा तो आप बिल्कुल बेझिझक खाइएगा, लेकिन क्या करना है ना आपको, उसको भी आपको चीव करके ही खाना है, इतना चबाना है कि बिल्कुल से लिक्विड बन जाए तो ही आप अंदर करिएगा, बाकी आप जंक फूड भी खा सकते हैं। हाँ, मैं ये तो ज़रूर बोलूँगी कि आप एक्सरसाइज अगर कर पाते हैं तो ज़रूर करिएगा, एक्सरसाइज या फिर वॉक या फिर योगा ज़रूर करिएगा। तीस मिनट, नहीं ज़्यादा तीस मिनट, तीस मिनट भी नहीं होता है तो बीस मिनट ज़रूर करिएगा।
और सिर्फ 32 बार चबा करके खाना खाइए, आपको और कुछ भी नहीं करना, ना एप्पल साइडर विनेगर पीना है या फिर ना ही अजवाइन पानी, धनिया पानी, ये सब कुछ पीना है, ना ही चिया सीड या फिर मतलब ये सब चीज़ें कुछ भी नहीं लेना, सिर्फ आपको खाना 32 बार चबा करके खाना है, वो क्या एक्सरसाइज करना है, ठीक है। आपका वेट मेंटेन रहेगा, देख लेना, बिल्कुल भी वज़न कम नहीं, सॉरी बढ़ेगा नहीं, ठीक है। और बढ़ेगा भी नहीं, घटेगा भी नहीं, आपको पता है। सब कुछ आप खाना खाइएगा घर का भी, और कभी जंक फूड का तो मतलब जंक फूड वगैरह तो हो ही जाता है, तो आप वो भी खाइएगा, कुछ भी नहीं होगा, ठीक है। वज़न बिल्कुल भी नहीं बढ़ेगा, आप टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। 32 बार साथ है ना। <laughs> तो 32 बार को अपनाएं अपने जीवन में, हमेशा के लिए ढाल लें, हमेशा अगर सुंदर स्वस्थ रहना है तो, ठीक है। और इससे इजी फार्मूला कुछ भी नहीं है, कहीं नहीं मिलेगा, कुछ भी नहीं मिलेगा। मैं ये तो पूरा दावे के साथ बोलती हूँ, क्योंकि मैं खुद बहुत कुछ ट्राई कर चुकी हूँ, बहुत कुछ, बट ये 32 बार से अच्छा कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं। ये मेरा खुद का अनुभव है, मैं देख रही हूँ 6 महीने से। और इन 6 महीने में आ, मैं वज़न जब कर ली थी कम, तो 1-2 महीने 3 महीने तो मैं खूब खाई हूँ। मम्मी के वहाँ गई थी, वहाँ भी खूब मीठा वीठा सब कुछ मैंने खाया। मार्च का टाइम था, होली वाला समय, सब कुछ खाया, मेरा वज़न बिल्कुल भी नहीं बढ़ा, क्योंकि मैं 32 बार के साथ थी, ठीक है। तो बेझिझक होकर के आप जिनका भी वेट लॉस हो चुका है, मतलब वेट लॉस कर लिए हैं, वो आराम से आप खाओ पियो मस्त रहो 32 बार के साथ, ठीक है। एक्सरसाइज भी ज़रूर करिएगा। तो चलिए, वीडियो ज़रा सा भी अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, चैनल पर न्यू है तो ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा, फैमिली फ्रेंड में शेयर कर दीजिएगा। हो सकता है इस वीडियो से किसी का भला हो जाए जो बहुत मोटापे से परेशान है, उनको बीमारी भी लग चुकी है, बीमारी से सॉरी मोटापे से वो बहुत परेशान है, तो वो इतने इजी तरीके से 32 Bar Formula को अपना करके अपना वज़न कम कर सकते हैं, अपनी बीमारी को दूर भगा सकते हैं। और वो भी हमारी और आपकी तरह जिन्होंने भी वज़न कम कर लिया है, कितनी सुंदर लाइफ हो गई है ना, तो वो लोग भी एक सुंदर स्वस्थ लाइफ जी सकेंगे। तो चलिए टाटा बाय बाय, मिलते हैं एक अच्छे से ब्लॉग के साथ कल। आज के लिए बस इतना ही, bye bye, good night guys, love you, take care.